हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर आपके अपने चैनल RAMSHREE STUDY POINT पर। मेरा नाम है जितेंद्र यादव और हम Alligation पढ़ रहे हैं। तो इससे पहले मैंने Alligation का एक पार्ट दे दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उसे जाकर जरूर देख लें ताकि आपको Alligation का बेसिक क्लियर हो जाए। आज हम थोड़े और क्वेश्चन Alligation पर लेकर आए हैं जो कि एवरेज पर बेस्ड हैं। तो आज सीखेंगे कि Alligation को एवरेज के क्वेश्चंस पर कैसे लगाया जाता है और देखेंगे कि कैसे उन क्वेश्चंस को हम solve करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आप ऐसी अमेजिंग क्लास लेने के लिए हमसे जुड़ जाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं। पहला question हमें दिया हुआ है कि एक विद्यालय में दो विभाग हैं, एक ए है और एक बी है। तो दो विभाग हैं, एक ए है और एक बी। तो दो विभाग हैं ए और बी। तो हमें इसमें बोला हुआ है आगे कि किसी परीक्षा में औसत प्राप्तांक छप्पन है। तो हमें अगर दो विभाग दिए हुए हैं और इनके किसी परीक्षा में जो औसत प्राप्तांक है वो छब्बीस है, सॉरी छप्पन नहीं, तो मुझे ये पता चल गया कि ए और बी के एवरेज यानी कि इसके और इसके मिलाकर एवरेज जो है ना वो छब्बीस मार्क्स है। यानी कि अगर ए में मुझे नहीं पता कितने, अ, इनको मार्क्स मिले हैं, बी में मुझे नहीं पता कितने मिले हैं, लेकिन मुझे ये पता है कि ओवरऑल पूरी क्लास को जोड़ें, अगर ए और बी दोनों सेक्शन को हम जोड़ लें तो इनको छब्बीस मार्क्स मिले हैं। आगे हमसे बोला है कि विभाग एक में पच्चीस विद्यार्थी हैं, भाई विभाग ए है इसमें पच्चीस विद्यार्थी हैं और इनको जो एवरेज मार्क्स मिले हैं वो कितने मिले हुए हैं, तो जिनका औसत कितना दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है तीस। यानी कि जो कक्षा ए के विद्यार्थी थे ये हैं पच्चीस और इनका एवरेज मार्क्स का जो आंसर है वो कितना है, तीस है। यानी कि पच्चीस लोगों को तीस तीस मार्क्स मिले होंगे, लेकिन अगर हम बी को भी जोड़ लेते हैं तो ये एवरेज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो हमसे पूछा है कि कक्षा बी के बीस विद्यार्थी हैं, इसमें कितने विद्यार्थी हैं, आपने कहा भाई बीस विद्यार्थी हैं। अगर इसमें बीस विद्यार्थी हैं तो हमसे क्या पूछा हुआ है, तो विभाग बी का औसत प्राप्तांक कितना है। अब पूछा हमसे विभाग बी का औसत प्राप्तांक, तो देखो मुझे नहीं पता कि यहाँ पर औसत कितना है, तो हमने इतना मान लिया। मुझे ये जरूर पता है कि इसका रेशियो कितना आएगा, आपने कहा इसका चार आएगा। अगर मैं इसकी वैल्यू निकालता हूं तो आप जानते हैं कि जब मैंने एक बार तीस में से छब्बीस घटाया है तो एक बार छब्बीस में से ये घटेगा, तो यहाँ पर आपका आना चाहिए था छब्बीस माइनस एक्स मान लेते हैं उसको, ये रेशियो आना चाहिए था हमारा अनुपात, ठीक है। अब चार की वैल्यू कितनी है, आपने देखा चार की वैल्यू है बीस, कितनी गुनी है, आपने कहा पांच गुनी है। यानी कि अगर मैं इसको भी कितना गुना कर दूं, आपने कहा पांच गुना कर दूं, है ना। तो आप देख रहे हैं ना इसमें मल्टीप्लाई हुई है पांच की, या तो मैं इसमें पांच से डिवाइड कर लूं, तो आप देख रहे हैं अगर मैं इसमें पांच से डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा, आपने कहा चार आएगा। इसका मतलब मुझे इसको भी पांच से डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैंने ये कह दिया कि छब्बीस माइनस एक्स की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, आपने कहा इसे पांच से डिवाइड करेंगे यानी कि पांच आना चाहिए। तो आपको पता है कि इस एक्स को उधर ले जाओ और इस पांच को इधर ले जाओ, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इक्कीस। यानी कि कक्षा बी ये जो है इसका एवरेज कितना रहा होगा, इक्कीस मार्क्स। यानी कि कक्षा बी के प्रत्येक छात्र ने इक्कीस मार्क्स लिए लाया होगा, मतलब अपने एग्जाम में लाया होगा। तो देखो ऐसे भी कर सकते हैं हम इस question को, और एक तरीका बता देता हूं कि डायरेक्ट भी हम कर सकते थे। चार की वैल्यू कितनी है, आपने कहा बीस है, तो यहाँ पर घटाकर देखने की जरूरत नहीं है। आपको पता है कि अगर मैं यहाँ से बात करता तो पांच गुना है, तो यहाँ पर मैं ऐसा कि-, क्या लिखूं भाई जो इसका पांच गुना हो जाए। तो आपने कहा कि यहाँ पर पांच आएगा, देखो इससे भाग किया है पाँच से तो चार आया, इसको भाग करेंगे तो कितना आएगा? पाँच। तो आपको पता है कि मैं ऐसा क्या घटाऊं, है ना, छब्बीस में से ऐसा क्या घटाऊं, यानी कि पाँच क्या घटाऊं तो कितना आ जाए, इक्कीस आ जाए। तो हम इस question को यहाँ पर क्या करते हैं, अगर मैं ये नहीं लिखता यहाँ पर तो मैं ये डायरेक्ट लिख लेता कि यहाँ पर पाँच आ रहा है, तो यहाँ पर अगर मैं भाग करूंगा तो यहाँ पर कितना आएगा, आपने कहा पाँच। <clears throat> तो आप बताओ छब्बीस में से मैंने जब पाँच घटाए हैं, है ना, पाँच आया है, आपको पता है कि ये वाली वैल्यू घटाई जाती है, तो छब्बीस में से जब मैंने ये घटाया है तो पाँच आया है, इसका मतलब क्या है, ये इक्कीस होगा, क्योंकि छब्बीस में से जब इक्कीस जाएगा तभी पाँच आएगा। तो आप डायरेक्ट भी इस question को कर सकते हैं। तो चलिए और question लेते हैं ऐसे ही। तो जो अगला question है हमारे पास बोला है कक्षा, एक कक्षा के छात्रों का औसत अड़तीस केजी है, तो उनका औसत भार है भाई अड़तीस केजी, एक कक्षा है उसके छात्रों का औसत भार है अड़तीस केजी। मान लो कक्षा इलेवेंथ है, ट्वेल्थ है, आप कुछ भी ले लो, है ना, हमें उससे फर्क नहीं पड़ता। आगे हमसे बोला है इनमें से लड़कों का औसत भार बयालीस केजी है, यहाँ पर बॉयज हैं जिनका औसत भार कितना है, आपने कहा बयालीस केजी है। बॉयज का औसत भार कितना हो गया, आपने कहा बयालीस, फोर्टी टू के जी है। आगे हमसे बोला हुआ है लड़कियों का औसत भार तैंतीस केजी है, तो लड़कियों का जो औसत भार है वो तैंतीस केजी है। तो देखो हमें ये पता चल गया कि गर्ल्स का भी भार पता चल गया, बॉयज का भी पता चल गया और हमें ओवरऑल भी पता चल गया। Alligation वही लगता है जहां मुझे अलग अलग पता हो और इनका एक साथ पता हो कि भाई पूरी कक्षा का औसत भार कितना है, तो अड़तीस केजी है। तो हमसे पूछा है यदि लड़कियों की लड़कियों की संख्या ज्ञात करें जबकि लड़के पच्चीस हैं, हमें ये पता है बॉयज की संख्या क्या है पच्चीस है, हमें गर्ल्स की संख्या बतानी है, भाई मुझे नहीं पता गर्ल्स क्या है। तो हम रेशियो की बात करते हैं, तो आपने कहा यहाँ कितना बचेगा, आपने कहा यहाँ चार बचेगा, यहाँ आपका कितना बचेगा, आपने कहा पाँच। ये देखो पाँच की वैल्यू कितनी है, पच्चीस से पाँच गुना है, तो बस चार की वैल्यू भी कितनी होगी, पाँच गुना होनी चाहिए थी, यानी कि पाँच चौक बीस। तो लड़कियाँ कितनी होंगी, आपने कहा बीस, लड़के कितने होंगे पच्चीस, और इनका अगर दोनों को मिला दिया जाए, इन दोनों को मिला दिया जाए तो इनका ओवरऑल जो भार होगा अड़तीस केजी होगा, यानी कि पैंतालीस लोगों का एवरेज भार कितना होगा अड़तीस केजी। सिर्फ बीस लड़कियों की बात करें तो इनका तैंतीस केजी है, पच्चीस लड़कों की बात करें तो इनका बयालीस केजी है। तो मैंने बताया था कि सारे क्वेश्चंस आसानी से हो जाते हैं। ये मैंने आपको यही सेम क्वेश्चंस कहाँ पर कराए हैं, तो अगर आपने मेरी एवरेज की वीडियोस देखी होंगी तो वहां पर भी मैंने आप लोगों को Alligation पढ़ाया है और I hope आपने देखी होंगी तो आपको समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं देखी है तो उन्हें जरूर देख लें। तो अगला question जो है हमारे पास वो ये है, एक कंपनी के कुल कर्मचारियों का मासिक औसत वेतन पिचासी सौ रुपये है। भाई एक कंपनी है, इसका मासिक जो औसत वेतन है वो पिचासी सौ रुपये है, मतलब सभी को कितने रुपए मिल रहे हैं, आठ हजार पांच सौ पांच सौ रुपये मिल रहे हैं सारे कर्मचारियों को। आगे हमें बोला है सात तकनीकी कर्मचारियों का मासिक औसत वेतन दस हजार है। भाई सात कर्मचारी हैं तकनीकी कर्मचारी जिनका मासिक वेतन कितना है, आपने कहा दस हजार, कितना है, आपने कहा दस हजार है, है ना। ये सात है, इनका मासिक औसत वेतन कितना है, दस हजार है। आगे बोला है हमसे शेष कर्मचारियों का मासिक औसत वेतन अठहत्तर सौ रुपये है। बाकी शेष हमें नहीं पता भाई कितने हैं, इनका मासिक औसत वेतन कितना है, आपने कहा अठहत्तर सौ रुपये है। तो हमसे question में क्या पूछा हुआ है, तो हमसे पूछा है तो कुल कितने कर्मचारी थे, तो हमें बताना है भाई कुल कितने कर्मचारी इस कंपनी में काम कर रहे हैं। तो देखो कितना सिंपल है, अगर हम यहाँ से इसको घटा दें तो आपने कहा कितना बचेगा, आपने कहा पंद्रह सौ रुपये बचेगा, पंद्रह सौ। अब अगर मैं यहाँ पर घटा दूं तो आप जानते हैं कि यहाँ पर कितना बचेगा, देखो पंद्रह में से आठ गए आपका सात सौ, कितना बचेगा, आपने कहा सात सौ। तो मैं इसे क्या कर लेता हूँ, दो जीरो से दो जीरो काट लेता हूँ। यह है रेशियो की वैल्यू, ये क्या निकाल रहे हैं हम, रेशियो निकाल रहे हैं, यानी कि सात और पंद्रह का रेशियो आया, यानी कि सात अगर तकनीकी कर्मचारी रहे होंगे तो अन्य कर्मचारी कितने रहे होंगे, आपने कहा पंद्रह, तो सात की वैल्यू बेशक हमें सात दी हुई है, यानी कि एक रेशियो का मान एक ही है, तो पंद्रह रेशियो का मान कितना होगा, आपने कहा पंद्रह ही होगा, क्योंकि एक से गुना करेंगे, यानी कि अन्य कर्मचारी पंद्रह रहे होंगे, तकनीकी कर्मचारी सात रहे होंगे, टोटल कितना हो गया, आपने कहा बाईस। तो टोटल उस कंपनी में कितने लोग काम कर रहे थे, बाईस। तो Alligation बहुत ही सिंपल और आसान मेथड है इस टाइप के क्वेश्चंस करने का। मैंने आपको बोला था कि सारे टाइप मैं आपको कराऊंगा, तो आज हम किस पर बेस्ड कर रहे हैं, एवरेज पर बेस्ड जो question है उनको देख रहे हैं कि भाई ये क्वेश्चंस Alligation से कैसे होते हैं। तो अब आपको Alligation समझ में आ गया होगा कि हम Alligation को कहां पर लगा रहे हैं। तो अगला question जो हमें दिया हुआ है, बोला हुआ है कि 20 केजी वाले गेहूं को अट्ठाईस रुपए पर केजी वाले गेहूं के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण को तीस रुपए पर केजी के हिसाब से बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हो। तो आपको बीस रुपए पर केजी वाला है, बीस रुपए पर केजी वाला है, और इधर अट्ठाईस रुपए पर केजी वाला है। ये दो चावल हैं, इन्होंने बोला कि भाई हम किस अनुपात में मिलाएं, है ना, ताकि हमें बीस प्रतिशत का लाभ हो जाए तीस रुपए पर केजी पर बेचने पर। तो ये पता आपको ये विक्रय मूल्य है और यहाँ पर हम क्रय मूल्य रखते हैं कि कितना बना है, यानी कि मैंने बीस रुपए वाले चावल और अट्ठाईस वाले चावल मिक्स कर दिए, उसके बाद उसका रेट क्या बना है। तो अगर आपको बीस परसेंट का लाभ चाहिए तो बीस परसेंट का मतलब आप जानते हैं एक बट्टे पाँच होता है, यानी कि पाँच रुपये पर केजी वाले चावल मैं छः रुपये पर केजी में बेचूंगा तब जाके मुझे बीस परसेंट का लाभ होगा। लेकिन चावल तो मैंने तीस को बेचे हैं, तो आपने कहा ये कितना गुना है, आपने कहा पाँच गुना है, क्योंकि हम इसे भाग करेंगे तो पाँच आ जाएगा। तो इधर भी अगर हम पाँच करें यानी कि वो चावल जो होंगे वो पच्चीस रुपये पर केजी के बने होंगे। तो ओवरऑल मुझे पता चल गया कि यहाँ पर पच्चीस रुपये पर केजी वाले चावल हैं। अब अंतर कर लो तो आपने कहा यहाँ पाँच आ जाएगा, यहाँ पर करेंगे तो तीन आ जाएगा, यानी कि अनुपात क्या रहा होगा, तीन और पाँच का अनुपात आपका रहा होगा। देखो कितना सिंपल है कि हमें अट्ठाईस रुपए वाले जो चावल होंगे वो पाँच किलो मिलाएंगे तो बीस रुपए वाले हमें कितने मिलाने पड़ेंगे, तीन, तब जाके हमें रेट क्या मिलेगा, पच्चीस रुपए पर केजी। इसी का इस्तेमाल करते हैं आपके, जो आपने देखा होगा कि अगर हम बासमती के चावल या उससे ऊपर ऊपर के कोस्ट के चावल लाते हैं तो उसमें क्या करते हैं वो लोग सस्ते वाले थोड़े से चावल मिला देते हैं। अगर मिला दिया तो मान लो कि अगर अस्सी रुपए किलो चावल बिक रहा है बासमती का, तो वो क्या करेंगे, अस्सी वाले कम मिलाएंगे, मान लो दस किलो अगर उसने से ये मिलाए हैं और उसको बनाना कितना है, पिछहत्तर रुपए पर केजी का, तो आपको पता है कि यहाँ पर वो क्या करेगा, पिछहत्तर रखेगा और यहाँ पर अस्सी रखेगा और यहाँ पर कुछ रखेगा, और उसे पता चल जाएगा कि मैं किस अनुपात में चावल मिला दूं ताकि मुझे प्रॉफिट हो। आप समझ सकते हैं कि सारे <clears throat> जो दुकानदार होते हैं वो इसका इस्तेमाल करते हैं, ऐसा नहीं है कि प्योर हमें वो चावल दे रहे हैं।
तो अगला जो question है हमारे पास <clears throat> वो ये है कि साठ रुपए केजी वाली चाय को पैंसठ रुपए केजी वाली चाय के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण को अड़सठ पॉइंट दो रुपए केजी की दर से बेचने पर दस प्रतिशत का लाभ हो। तो साठ रुपए पर केजी वाली है भाई, साठ रुपए पर केजी वाली, और कितना दिया हुआ है, पैंसठ रुपए पर केजी वाली हमें ये दिया हुआ है। हमसे क्या बोला हुआ है कि अड़सठ पॉइंट दो रुपए केजी की दर से बेचने पर दस परसेंट का लाभ हो। तो अड़सठ पॉइंट दो रुपए में बेच रहे हैं तो हमें दस परसेंट का लाभ मिल रहा है। आप जानते हैं दस परसेंट का मतलब एक बटे दस होता है, <clears throat> यानी कि दस की चीज मैंने कितने में बेची होगी, ग्यारह में, तब जाके मुझे कितने का, अड़सठ पॉइंट टू का लाभ होगा, यानी कि दस परसेंट का लाभ होगा। तो आप बताओ ये कितना गुना है, आपने कहा ग्यारह छिंग छियासठ और ग्यारह दूनी बाईस, पॉइंट सिक्स टू गुना है ये, तो यानी कि यहाँ पर भी सिक्स पॉइंट टू गुना होगा, यानी कि बासठ रुपए पर केजी के हिसाब से चाय पत्ती बनी होगी, जिसको मैंने अड़सठ पॉइंट दो रुपए पर केजी के हिसाब से बेच दिया। तो आपको पता है कि अगर यहाँ बासठ के हिसाब से बन रही है तो आप जानते हैं यहाँ पर अंतर कितना आएगा, आपने कहा दो, यहाँ पर अंतर कितना आएगा तीन, तो हम किस अनुपात में मिलाएंगे, आपने कहा तीन अनुपात दो में हम इसको क्या कर देंगे, मिला देंगे। तो देखो ऐसे question हमने बहुत सारे कर लिए हैं, और क्वेश्चन करते हैं चलो, और देखते हैं कि Alligation में कैसे कैसे और क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। तो जो अगला question है हमारे पास वो बोला है एक मजदूर को तीस दिन के लिए मजदूरी पर रखा जाता है, प्रत्येक कार्य दिवस पर उसे दस रुपए, ये कल करा दिया है। नेक्स्ट question करते हैं। आगे बोला है कि एक परीक्षा में दो सौ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है भाई, कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, दो सौ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। प्रत्येक सही उत्तर के लिए विद्यार्थी के को दो अंक मिलते हैं। देखो दो सौ question पूछ रहे हैं, अगर आप प्रत्येक सही कर रहे हैं तो आपको कितने अंक मिल रहे हैं, आपने कहा दो अंक सही मिल रहे हैं। ठीक है, यानी कि अगर मैं एक question सही करूंगा तो मुझे दो नंबर मिल जाएंगे। आगे क्या बोला हुआ है question में, तथा प्रत्येक गलत पर उसका आधा अंक काट लिया जाता है। भाई आधा अंक काट लिया जा रहा है, ठीक है, गलत पर आधा अंक काट लिया जाता है। तो आगे बोला हुआ है इस प्रकार इस परीक्षा में उसे कुल तीन सौ अंक प्राप्त हुए, तो उसने कितने गलत क्वेश्चंस किए। देखो बहुत आसान है इस question को करना। Alligation की अगर मैं बात करता हूं तो आपको पता है कि उसे ओवरऑल ना तीन सौ question, तीन सौ नंबर मिले हैं। कितने नंबर मिले हैं, तीन सौ। तो अब एक बात बताओ, जैसे मैंने कल आपको question कराया था मजदूर दिवस वाला, है ना, कि मजदूर इतने पर गया है, ये वाला सेम question जो मैं बोल रहा था, अगर ये बंदा दो सौ के दो सौ question सही कर देता है ना, तो दो के हिसाब से कितने नंबर मिल जाते, आपने कहा चार सौ। यानी कि अगर ये सारे प्रश्न सही करता तो इसको चार सौ नंबर मिलने चाहिए थे, और अगर ये सारे के सारे क्वेश्चंस गलत कर देता तो इसके कितने नंबर कट जाते, आपने कहा एक बटे दो के हिसाब से इसके कितने नंबर कट जाते, दो सौ है, आपने कहा माइनस सौ, यानी कि इसकी नेगेटिव मार्किंग के हिसाब से माइनस के सौ नंबर आने चाहिए थे। तो अब इसने ना तो देखो सारे के सारे सही किए हैं, ना सारे के सारे गलत किए हैं, इसने कुछ सही किए हैं कुछ गलत किए हैं, जिसकी वजह से इसे कितना नंबर मिले, आपने कहा तीन सौ। हम कहते हैं अभी देखते हैं अंतर निकाल के अब इनका, तो आपको पता है यहाँ पर सौ का अंतर आने वाला है और यहाँ पर कितने का अंतर आने वाला है। देखो एक बार जब मैंने इसमें से इसे घटाया तो एक बार मैं इसमें से इसे जब घटाऊंगा तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर कितना आएगा चार सौ। तो आपने इसको क्या कर देना, दो जीरो से दो जीरो काट देने हैं, फोर रेशियो वन का आ गया। यानी कि अगर इसके टोटल पांच question होते परीक्षा में तो इसने चार question सही किए हैं और एक question क्या किया है, गलत किया है। लेकिन question तो कुछ कितने हैं, 200 है। आपने कहा पचास ना हो पाँच ना होकर 200 है, तो आपने कहा ये कितना गुना है, पाँच चौक बीस, चालीस गुना है, यानी कि इसने 40 question गलत किए हैं तो 160 question क्या किए हैं इसने, सही किए हैं। तो देखो alligation is the best method, आप आसानी से हर question का पता कर सकते हैं। वैसे भी आप कर सकते हैं कि इसको जो कितने नंबर मिलने चाहिए थे, <clears throat> आपने कहा इसको मिलने चाहिए थे, देखो कितने। अगर मैं इसे बिना Alligation की बात करूं तो चलो पहले Alligation ही समझते हैं दोबारा से कि आपको ये question समझ में आया या नहीं आया। भाई देखो इसने ना क्या किया है, 200 question का एक पेपर दिया है, है ना, इस बंदे ने 200 नंबर का एक पेपर दिया है, जिसमें से अगर ये question सही करता है तो दो नंबर मिलते हैं, और माइनस मार्किंग कितने की है कि आपने कहा आधे की माइनस मार्किंग है। अगर आधे की माइनस मार्किंग है तो मैं यहां पर यह बात करता हूं कि भाई इसको 300 नंबर मिले तो क्यों मिले होंगे, इसने सारे के सारे सही नहीं किए होंगे। अगर ये सारे सही करता तो इसको 400 नंबर मिलते, और अगर ये सारे गलत कर देता तो इसके 100 नंबर कट जाते, यानी कि नेगेटिव मार्किंग में इसके 100 नंबर माइनस में चले जाते। तो अब हमने अंतर कर लिया है, बाकी आपको पता चल गया है कि ये चार और एक रेशियो की वैल्यू है, तो आप आसानी से इन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं। अब देखो अगर आप इसे वैसे करते हैं कि भाई मैं बिना Alligation के इसको कैसे कर सकता हूं, तो बिना Alligation के भी मैं आपको बता देता हूं। देखो बिना Alligation के अगर हम इसे करें तो मैंने कहा यार देखो इसे 400 नंबर मिलने चाहिए थे भाई सही होने पर, लेकिन इसको तो कुल 300 नंबर ही मिले। तो आपने कहा यार कितने question नंबर कट गए इसके, आपने कहा यार 100 नंबर कट गए। अगर इसके 100 नंबर कटे हैं तो आप ये बताओ इसे एक question गलत करने पर इसके नंबर कितने कट रहे हैं, आपने कहा डेढ़, आधा नंबर तो ये कट गया, सॉरी आधा नंबर ये कटा, और दो नंबर का इसने वैसे नुकसान कर लिया, क्योंकि अगर ये सही करता तो दो नंबर मिलते, लेकिन कटा है तो आपको पता है कि इसमें तो कटने वाले भी काउंट हुए होंगे, नहीं हुए होंगे, हुए होंगे या नहीं हुए होंगे। तो आपने कहा क्या कहा, देखो कितने आसानी से हम ये सब कर सकते हैं कि भाई दो वो प्लस एक बट्टे दो ये कटे इसके, तो टोटल इसके पाँच बट्टे दो नंबर कट गए। बस इसे पाँच बट्टे दो से आप भाग कर देंगे तो दो ऊपर चला जाएगा, पाँच से कितनी बार में जाएगा, और बीस दूनी चालीस ऐसे क्वेश्चन रहे होंगे जो इसने क्या किए होंगे, गलत किए होंगे। तो हम इसे सोच से भी कर सकते हैं। ऐसे ही मैंने वो कार्य दिवस वाला भी कराया था, आपको पता होगा। अब बस लोग क्या करते हैं, यहाँ पर गलती क्या करते हैं कि भाई वो आधा नंबर कट रहा है, सौ नहीं ला पाया, बस पचास question उसने गलत कर दिए। ऐसा नहीं है, आपको ये बात याद रखनी है कि दो नंबर भी ये कटे हैं उसके, क्योंकि question अगर उसने खराब किया है तो उसको नुकसान कितने का हुआ, दो का तो वो हुआ, और खराब होने पर आधा और कट गया तो टोटल ढाई नंबर का उसको नुकसान हुआ। अगर ढाई का हुआ तो ये सौ नंबर कितने के हिसाब से आएंगे, चालीस question जब उसने गलत किए होंगे। तो I hope आपको अभी क्लियर रहा होगा और इसमें कोई दिक्कत नहीं रही होगी। तो अगला question हमें दिया हुआ है सेम कि एक परीक्षा में सौ प्रश्न है, अगर परीक्षा में सौ प्रश्न है, है ना, और बोला है कि प्रत्येक सही question पर उसे दो अंक मिलते हैं और प्रत्येक गलत पर उसका आधा नंबर काट लिया जाता है, इस प्रकार उसे कुल डेढ़ सौ अंक प्राप्त हुए। तो हमें बताना है कि उसने कितने गलत प्रश्न किए। तो देखो उसे टोटल ना डेढ़ सौ अंक मिले हैं। अब मुझे नहीं पता कि भाई उसने कितने सही किए हैं, यहाँ पर सही वाले लिख रहे हैं और कितने यहाँ पर उसने गलत किए हैं। मुझे पता करना है कि ये बात कितने गलत किए हैं और कितने उसने सही किए हैं। तो आपको बस एक बात यहाँ पर याद रखनी है कि अगर वो सौ के सौ question सही कर देता तो एक पर उसे दो नंबर मिल रहे हैं तो सौ पर कितने मिलते, दो सौ मार्क्स उसको मिलने चाहिए थे।
अगर वो सारे के सारे गलत कर देता तो आधा नंबर कट जाता उसका, तो सौ के हिसाब से कितना नंबर कट जाते उसके, आपने कहा पचास नंबर वो माइनस में चले जाता। तो अगर यहाँ पर वो पचास माइनस में चले जाता तो अब क्या है, आपको पता चल गया कि ना उसने सौ के सौ सही किए हैं, ना उसने सौ के सौ गलत किए हैं, उसने कुछ सही किए हैं कुछ गलत किए हैं, जिसकी वजह से कुल उसे 150 अंक मिले हैं। तो अब बस हमने क्या करना है, अंतर देखो 200 में से अगर मैं 150 घटाऊंगा तो कितना आएगा, 50। एक बार 50 में से ये घटेगा तो आपका यहाँ कितना आ जाएगा, आपने कहा 200। एक जीरो से एक जीरो को काट लो, पाँच ही कम पाँच, पाँच चौक बीस, यानी कि फोर रेशियो किसकी वैल्यू आ जाएगी, वन आ जाएगी। यानी कि अगर टोटल पाँच question होते तो ये एक question गलत करता तो चार question इसके सही रहे होंगे। अब question पांच ना होकर कितने हैं, आपने कहा पांच ना होकर सौ हैं। अगर ये सौ है तो आपने कहा ये बीस गुना है, यानी कि उसने बीस question गलत किए हैं तो अस्सी question कैसे किए होंगे उसने, सही किए होंगे, तब जाके उसे कितने नंबर मिले, 150 नंबर मिले। अब मैंने आपको बताया था कि आप इसे सोच से भी कर सकते हैं। देखो अगर मैं सोच से बात करूं तो कैसे करता मैं, वैसे थोड़ा सा रफ कर लो वरना बहुत घिचपिच सी हो जाती है और फिर आपको समझ में नहीं आता। तो देखो अगर आपको Alligation मान लो इस question में नहीं लगाना होता तो इस question को हम कैसे solve करते, तो मैं कहता कि भाई देखो अगर दो नंबर मिलते उसको तो इस हिसाब से उसे ना कितने नंबर मिलने चाहिए थे, 200 नंबर मिलने चाहिए थे, मिलने चाहिए थे नहीं चाहिए थे, 200 नंबर मिलने चाहिए थे, लेकिन उसे 150 नंबर मिले, तो उसके ये जो 50 नंबर कट गए वो कहाँ पर कटे, क्योंकि उसने कुछ क्वेश्चंस गलत किए होंगे। आपको पता है कि दो का इसने ये नुकसान किया प्लस आधे का उसने वहां पर नुकसान किया, तो आप जानते हैं यहाँ पर भी उसने कितने का नुकसान किया है, पाँच बटे दो का, दो दूनी चार और एक, पाँच बटे दो का नुकसान किया है। तो बस आपको इसको क्या करना है, पाँच बटे दो से इसे क्या कर देना है, मल्टीप्लाई, पाँच से कितना कट जाएगा दस, दस दूनी बीस, बीस ऐसे क्वेश्चंस रहे होंगे जो उसने क्या किए होंगे, गलत किए होंगे। तो अपनी रीजनिंग को भी स्ट्रॉन्ग रखें, रीजनिंग से किया है मैंने question, मैथ्स लगाने की कोई जरूरत ही नहीं थी इसमें। तो देखो चाहे आप Alligation से कर लो, चाहे आप ऐसे कर लो, लेकिन Alligation क्या है, अभी और क्वेश्चंस जब हम देखेंगे तो Alligation बहुत बड़े-बड़े क्वेश्चंस को बहुत इजीली कर देगा, कैलकुलेशन बहुत आसान कर देता है Alligation, है ना। अगर आप देखेंगे कुछ क्वेश्चंस शिफ्टिंग से होते हैं, हम उसे आसानी से Alligation से चुटकियों में कर सकते हैं। I hope आपको ये क्लास समझ में आई होगी, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में।